PM मोदी के सामने क्या बोली जया किशोरी? महिला दिवस और महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर शुक्रवार को भारत मंडपम में पहले राष्ट्रीय रचनाकार पुरस्कार, नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड प्रदान किए गए। ये पुरस्कार PM मोदी ने उन लोगों को प्रदान किए जो अपने अपने क्षेत्र में समाज में सकारात्मक परिवर्तन लाने के लिए प्रयास कर रहे हैं। इसी प्रोग्राम के तहत मशहूर कथावाचक जया किशोरी को सामाजिक परिवर्तन के लिए सर्वश्रेष्ठ रचनाकार का पुरस्कार दिया गया है। पुरस्कार लेते वक्त PM मोदी ने उनके अभूतपूर्व काम को सराहा और कहा कि आपने लोगों को गीता के बारे में बताने का बीड़ा उठाया है। तो इस पर जया किशोरी ने उनका आभार व्यक्त करते हुए कहा कि मैंने लोगों को गीता के बारे में बताती हूँ क्योंकि मेरा बचपन इन्हीं चीज़ों से गुजरा है। भगवान से जुड़ना तो बुढ़ापे का काम है और जो बदलाव मेरे अंदर आया है, चाहे शांति, सुकून, खुशी, वो सब गीता का ही ज्ञान है। और सबसे बड़ी बात है कि हमारी सोच है कि भगवान से जुड़ना तो बुढ़ापे का काम है और मुझे लगता है कि ये सबसे गलत सोच है क्योंकि हमें लगता है भगवान की सबसे ज़्यादा ज़रूरत हम युवाओं को है और जब मैं अपनी भौतिक लाइफ के साथ साथ अध्यात्म का जीवन जी सकती हूँ तो कोई भी इसे जी सकता है। अध्यात्म का मतलब झोला लेकर चले जाना। जिस पर PM मोदी ने कहा कि लोगों को लगता है कि अध्यात्म का मतलब झोला लेकर चले जाना, तो इस पर जया किशोरी ने हंसते हुए कहा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि सबसे बड़ा ज्ञान है श्रीमद् भगवद गीता, जिसका ज्ञान भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को दिया, जो कि राजा बनने वाला है और राजा से ज्यादा ऐश्वर्या किसी के पास नहीं होता है। उन्होंने कभी नहीं कहा कि अपना राज्य दो, उन्होंने बस यही कहा कि अपना धर्म पूरा करो, जहां भी हो।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।